ओम श्री ग्रेशाइनाओं आयोगे से जोटिस के चेनल प्राप का स्वागति कन्यारासी 2019 करें ये उपाएं और सभलता पाएं दोस्तों कन्यारासी बनों का 2019 में ग्रहों की स्थिति के अनुसार अच्छे एवं सूप भादाय की युग बन रहें यह वर्ष कन्यारासी के लिए जिन्देगी उच्छेत्रों में उन्नती कारें ग्रहों की स्थिति बनेने से जातक और जातक और प्रसनता से भरा रहें यदि कन्यारासी के जातक इन योगों का ध्यान रखते हुए ये उपाय करते हुए अपना कार करेंगे तो यह वर्ष फिर्वार करते रहते हैं यानि जातक में निरंतर सुधार करते रहते हैं बुध बेपार वानी गनित वाकचातुर जोतिस आचार चिंतनमनंद सप्ति के स्वामीं बुद्ध से प्रवाइजातक विद्वान, सहित्तका, जोतिस भणीतल विद्ट जिके सक बहुम्खी प्रतिवा का धनी होता है काम्यावी उसके साथ साचलती कन्यारासी के चातक कन्यारासी के कारगर बुद्ध एवं सुखर है यदि इसके साथ में गुरु की करपा हो जाए तो उसके प्रभाव में चार चान लग जाते हैं एसा जातक गुड रहिस्तों का ग्याता हाजिर जवाव युक्ति युक्त से निकुन सच्चा सरल होता है उसे उत्तम सकारात्मक विचारों वाला साथ मिलनसा प्रकति का संसारी कहाँ जा सकता है कहने अरासी के जातकों से निवदान है कि वे हमेशा सकारात्मक ही सुचें यही उनकी पहचाने यही उनकी उन्नती का राज है और अपनी पुन्नती को सुनिश्चित करने के लिए ये उपाय करें पहला उपाय हैं बुद्वार का ब्रत उपवास संकल्प लेकर करें जो ब्रत आने वाले प्रथम बुद्वार एरा फरवरी 2019 नर्मदा जनती फिस्म अस्टमी से सुरू करते हुई तिनांक 20 नमंबर 2019 तर करना है अर्थाक इसकी संपन्नता दीपा ली के बाद होने से निश्चित रूप से सुरी गनेश जी सुरी हरी विश्नुजी एवं सुरी लच्मी जी प्रस्तन होकर वर्दान देंगी यह किसी भी प्रथम बुद्वार से 36 या 41 बुद्वार तक ब्रत करें जो जातक भूतिक सामाजिक आर्थिक रूप से माला माल कर देंगी और किसी भी असुब योगों से सुरी गनेश जी सुरी हरी विश्नुजी एवं सुरी लच्मी जी प्रच्छा करेंगे हैं एसा विश्वास बना कर रखें क्योंकि आपनेंगे 41 दिन का ब्रत अनुष्टान जो कर लिया है अतर ब्रत पर पून विश्वास रखें 41 ब्रत के बाद पुद्यापन करें और उसके बाद ब्रत नहीं करें दूसरा अपा है बुद्वार के दिन बुद्य अंत्र को हरे कपड़े पर खड़ी मूं की दाल के अस्ट दल कमल पर इस्थाफित करके ओम बुम बुधाई नमा या ओम गम गम पताई नमा मंत्र का जाप 1112 प्रत्यक बुद्वार 41 बुद्वार तक करें या 18,000 मंत्रों का जाप एक साथ करें साथ में हर एक मंत्र के साथ में एक मूं का दाना यंत्र पर चड़ाएं बीच बीच में अपनी मनों कामना को प्रभू से कहते दें या हो सके तो कापी में लिखकर अपने सामने रख ल पुजा के अंत में यंत्र को घर में इस्थापित करके टपड़े और डाल को पवित्र नदी में प्रवाईत कर दें घाय को अपने हातों से ऐसे खिलाएं कि गाय आपकी हतेर्यों को चाट ले जिससे आपके हाथों के सारी नकारात्मक का चाट कर सकारात्मक बना देगी गाए को खिलाते समय ध्यान रखें कि गाए मारने वादी नहीं हो नहीं तो आप कहेंगे कि गुरू जी ने ये क्या बता दिया है इन उपाईयों से शिरी गनेश जी निस्चित रूप से आप पर कपा करते हुए सुक सम्रद्य धन वेहोग एवं पुन्य के रास्ति खोड़ देंगी अतो ही सबी उपाए कारगर साबित होने वाद हैं तीसरा उपाए हरी वस्त्र में धान करें छटा है।ator 4 सुब्त परकुर परब्ट करने के लिए अपने बड़े गुजर्गों का सम्माण करते द हुए चरण इस पर स्करें यही अपाद के लिए वर्दान सबीत हो जा एगा। शिरी सानी देव जी की सुब्त करते करने के लिए सनीवार को पीपल में जल और पित करते हुए, देव एवं पित्तों से छमाई अचना करें, साम को सर्सों के तहिल का दीपक लगाएं। गव की सेवा करें, जिससे स्री लश्मी जी की सुप्ता काप्थ होगी। सरी गणेज जी एवं सरी लश्मी जी की आर्ती नित्य करें, और उनके अर्थों को जार्यम करें। दसवा है, सौच सकारात्न एवं चरित्र साफ रखें। ग्यारवा है, योग प्राणाययम ध्यान करें, ताकि आप सारीरिक्यमान्सिक रूप से स्वस्त रहे सकें। बारवा है जो आपके पास है उसे महसूस करें और उसके लिए प्रभु को धन्यवाद दें। रूप से परिवर्तन होने लगेंगे। यदि जातक कोई इसा कारे करता है कि उसे समय नहीं मिल पा रहा है तो जातक को मांसी जाब और छमा साधना अवस्य करने चाहिए। तो यही सकारात्मक सोच और साप चरित आपको सफलता दिला सकता है। रुक्त तरीके से किये गए निश्चित रुप से परिवर्तन होगा। दोस्तों उप तरीके से की गई पूजा पार्ट जब ब्रत से मंत्र आपका सिद्ध हो जाएगा और जब भी आवसकता होगी यह मंत्र हमेशा कारे करेगा। क्योंकि यह सिद्ध हो चुका मंत्र आपके राशी के स्वाने बुद् स्वाने थे और इस साल भी यही हैं तो दोस्तों आपकी राशी भी तो वही है परन्तों कुछ ग्रहों के दसायं चंच हो गई हैं लेकिन आपकी राशी का स्वामी और कारग्र हो ही है अता वही कारें गर्णारा सी के कण्मर्ण बद्ध सुक्र हैं यही से संवनदी उपाय बताये जाएं जो कारगर सावित हो खुश्ख़दी खुश्ख़दी यहाँ है की अपनी कुणली विसलेशन फ्री में पाएं क्या करना आपको जो भी जातक अपनी कुणली मनवाना और सुख्श्व विसलेशन करवाना चाहता है वो मेरे चेनल को सब्सक्राइब करके अपना डाटा जैसे कि जनम जिनांग, जनम समय, जनम इस्थान और नाम वार्टसप कर दें। उन्हें 13 पेश की खुंड़ी और सुक्ष्म विस्टलेशन तीन दिन के अंदर वार्टसप पर ही मिल जाएगा। और दूसरी खुंड़ी के विस्टलेशन में आपको आपके वह गुण और कर्म दिखाई देंगे, जो आपको ही नहीं मालूम या आपको अपने गुण और कर्म मालूम तो हैं, पर उन्हें करना है या नहीं करना है, यह आपको पता नहीं, जब आपको यह पता चल जाएगा कि क्या करना है और क्या नहीं तो आपकी उन्यती डवल हो जाएगी। अथा कुंड़ी वनवाने और कुंड़ी विस्टलेशन करने के लिए संपर्क करें। अथा इस वीडियो को लाइक करें, सबस्क्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी अन्यग्यानवत वीडियो आपको सबसे पहले मिल सकें। और इसे शेयर भी करें, ताकि आपके शेयर करने से आपका फ्रीचित भी लश्मित करपा से लावनवित हो सकेगा, और आपको दूआ देगा। जिससे आपको डवलपन की प्रप्ती होगी। कोई क्वेरी हो तो कमेंट्स करें या इमेल करें या वाट्सअप करें। हमारे मोबाइल नंबर और वाट्सअप नंबर है 750-900-476 और इमेल आईडी नंबर है सूरितायाल गुरू6268-gmail.com भन्नेवाद दोस्तों। झाल झाल जाल झाल झाल